देखिए, आज Gujarat में इतिहास बरकरार रहने वाला है और हिमाचल में इतिहास रचा जाने वाला है। Gujarat में रिकॉर्ड बनेगा और इतिहास और रिकॉर्ड हिमाचल में टूटेगा। जिस प्रकार से सत्ताईस वर्ष से भारतीय जनता पार्टी Gujarat में निरंतर लोगों की सेवा कर रही है, वहां पर समर्पण भाव से जिस प्रकार से वहां की सरकार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जन कल्याणकारी योजना चलाई है, इसके चलते Gujarat की जनता फिर से एक बार सातवीं बार भरोसा जता रही है भारतीय जनता पार्टी में। और हिमाचल में भी, जहां पर आम तौर पर एक रिवाज है कि हर पांच साल में सरकारें बदलती है, आज वो रिवाज, आज वो रिकॉर्ड टूटने वाला है और हिमाचल प्रदेश में भी स्पष्ट बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है। एक चीज स्पष्ट है कि दो हज़ार चौदह के बाद खासकर politics of pro incumbency, politics of performance, politics of विश्वास, पॉलिटिक्स ऑफ विकास और पॉलिटिक्स ऑफ विश्वसनीयता, ये डबल पी डबल वी वाली पॉलिटिक्स प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आज भारत के इतिहास में पहली बार दिखाई दे रहा है। और इसी के चलते चाहे उत्तर प्रदेश के जब चुनाव हुए, उत्तराखंड के जब चुनाव हुए, वहां पर भी जहां पर सरकारें रिपीट करने का कोई इतिहास नहीं था, वहां पर भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सरकार फिर से बनाई। और आज भी पॉलिटिक्स ऑफ प्रो इनकम्बेंसी और पॉलिटिक्स ऑफ विकास का एक और रूप दिखने मिलने वाला है Gujarat में और हिमाचल प्रदेश में।
पंजाब को सरप्राइज करेंगे और आम आदमी पार्टी एक बड़ा चमत्कार करेगी Gujarat के लिए।
देखिए, आम आदमी पार्टी कह रही थी कि भारतीय जनता पार्टी को दिल्ली के एम सी डी चुनाव में बीस से ज्यादा सीट नहीं मिलने वाली, परंतु भारतीय जनता पार्टी को एम सी डी के चुनाव में एक सौ चार सीट मिले और आम आदमी पार्टी इतना दुष्प्रचार करने के बाद, सारे संसाधन झोंकने के बाद, पंजाब और दिल्ली के मुख्यमंत्री सहित पूरी कैंपेनिंग करने के बाद मात्र कुछ चंद सीट ही भारतीय जनता पार्टी से आगे निकले एम सी डी के चुनाव। मुझे पता है और मुझे पूरा यकीन है कि जो आंकड़े निकल कर आएंगे Gujarat से भी और हिमाचल से भी, ये आम आदमी पार्टी को जरूर चौंकाएंगे, क्योंकि इससे पहले भी उत्तर प्रदेश में सरकार बनाने का दावा कर रही थी आम आदमी पार्टी, वहां पर डिपॉजिट जब्त हो गई। उत्तराखंड में भी सरकार बनाने का दावा कर रही थी, मुख्यमंत्री का चेहरा भी दिया था, डिपॉजिट जब्त हो गई। गोवा में भी सरकार बनाने का दावा किया था, मुख्यमंत्री का चेहरा दिया था, वहां पर भी ज्यादातर सीटों पर डिपॉजिट जब्त हो गए। तो आज आम आदमी पार्टी को जो आंकड़े निकल कर आएंगे Gujarat से भी और हिमाचल से भी, वो निश्चित रूप से चौंकाने वाले ही हैं।
धन्यवाद।